दोस्तों Groww application के अंदर आपको Demat account number या फिर BOID number ढूंढना है तो वो आप कहाँ पे चेक कर सकते हो, इसके आसान और इजी स्टेप्स बताने वाला हूँ। चैनल पर मैं हूँ, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो BOID number या फिर Demat account number check करने के लिए सबसे पहले Groww App open करके login कंप्लीट करना है। अब login कंप्लीट करने के बाद कुछ बेसिक चीज़ें आपको होम स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाती है। अभी फिलहाल के लिए स्टॉक्स का ऑप्शन सिलेक्टेड है, तो स्टॉक्स जो है आप एक्सप्लोर कर सकते हो, होल्डिंग्स चेक कर सकते हो, फेवरेट स्टॉक के ऑप्शन मिल जाएंगे, तो मल्टीपल चीज़ें आपको मिल जाती है। म्यूचुअल फंड चेक करना है तो उसके लिए आप म्यूचुअल फंड सिलेक्ट कीजिए और उसकी डिटेल्स चेक कर पाओगे। बाकी पे और लोन्स का भी ऑप्शन मिलता है, वो चेक करना होगा तो वो भी कर सकते हो। अभी फिलहाल के लिए Demat account number हमें चेक करना है तो उसके लिए हमें जाना होगा प्रोफाइल ऑप्शन पे, जो ऊपर right hand side top corner में मिलता है। प्रोफाइल आइकॉन पे टैप करना है। नेक्स्ट पेज पे आने के बाद यहाँ पे भी कुछ बेसिक डिटेल्स मिल जाते हैं, जैसे कस्टमर सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, बैंक डिटेल्स हम चेक कर सकते हैं, ऑर्डर अगर कुछ किया होगा तो वो ऑर्डर जो स्टेटस है वो हम यहाँ पे चेक कर पाएंगे। उसके बाद में Groww application में पैसे ऐड करना है तो वो भी कर सकते हो। यहाँ पे कहीं पे भी Demat account number नहीं है तो एक बार फिर से आपको अकाउंट डिटेल्स ऑप्शन पे जाना होगा, तो ये स्मॉल एरो या फिर नाम के ऊपर आप टैप कर सकते हो। नेक्स्ट पेज पे आपको आपका नाम विजिबल हो जाएगा, जो बेसिक डिटेल्स है आपके वो स्टार्टिंग में विजिबल हो जाएंगे, जैसे date of birth, mobile number, email ID, PAN number, ये सारी बेसिक चीज़ें। नीचे जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको यूनिक क्लाइंट कोड देखने मिल जाएगा। नंबर आप चेक कर सकते हो, कॉपी करना होगा तो कॉपी कर सकते हो और जहाँ पे आपको पेस्ट करना होगा कर पाओगे। उसके नीचे ही दोस्तों यहाँ पे आपको आपका Demat account number मिल जाता है, यानी कि BOID number या Demat account number एक ही है। तो यहाँ पे इसको भी कॉपी का ऑप्शन मिल जाता है, तो Demat account number आपको कहीं पे लग रहा है तो एप्लीकेशन में यहाँ पे आके आप इस नंबर को कॉपी कर सकते हो। इसके बाद में नीचे DPID number भी आपको मिल जाता है, उसे भी आप कॉपी कर सकते हो। DPID number actually demat account number के स्टार्टिंग के एट जो नंबर है वही होते हैं, तो वो भी आप चेक कर सकते हो। तो यही सिंपल और आसान तरीका है जिसकी मदद से आप Groww application के अंदर आपका BOID number या फिर Demat account number आराम से देख पाओगे। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अगर अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, लाइक कीजिएगा इस वीडियो को और जाने से पहले चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।